नमश्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है बिश्चिक राजशी बालों दोस्वों आप शबी को बता दें कि दोस्वों 24 अपरेल, 25 अपरेल, 26 अपरेल, 27 अपरेल, 28 अपरेल, 29 अपरेल और 30 अपरेल का जो आपका ये अपरेल मां का आकरी शमय है यानन दाइक शमय बहुत ज़्यादा लाग परत समय रहने वाले हैं जिया दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि यह शमय आवधी में आप शबी की जुनकाल में पांच यह से बड़े चमतकार देखने को मिलेंगे जिन से दोस्तों आप शबी का जीवन बदल सकता है बसरते द ब्रेट पर्शन आप शबी के लिए शर्टिक होगी जो कि दोस्तों आप शबी की जुनकाल में आने वाले पूरे जीवन के लिए बहुत ही बड़ा खास शावित होगा जीए दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें कि वीडियो में हम आपको वह शबी जन कर देंगे कि इन शमयावदी में आपका लवलाइफ के शरह हैगा श्वास के सारह है के रिखेंगा दोस्तों इन दिनों में आपका पार्लों जोन अर्ति सती और धन को लगत सतियां के शुचत होंगे पर तेक जनकार इस वीडियो में श देखिएगा उश्य पहले दोस्तों शर्परतम जोबी भगवान श्रणिदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक लाइक अभी कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रदभावशे जयाई श्रणिदेव का नारा लगा दें अपती ज्यादा कारकार चित होंगी तो दोस्तों इन बात्रकों को भी आप अपनी जुनकाल में ढालने जिया दोस्तों कि काल करेशो आज कर आज करेशो अब पल में पर्ले हो जाएगा बहूरी करेगा कर्व भावार्त हमारे पास्ष्च में बहुत कम है जो कल करना है वो करो और जो आज करना है वह अभी करऊ है दोस्तों फल भर में पर लिक्ता आफ दोसों इन शमयाओदी में आपको ने बातों का ध्यान रखना है क्योंसे वीडियो से हम जो भी आप बात करते हैं कि याश में आपकी जुनकाल में कौन-कौन से आखिर शमतकार होंगे और कौन-कौन से बातें आपके लिए लाबकारे शागत होंगे दोस्तों घर की वरिश व्यक्तियों के शाथ कुछ शमय आवश्वेतित करें उनका शिर्वाद हो पर शयोग आपके लिए भागोदाई कारक रहेगा तथा आपके उजनावद तथा डिशिपलिन तरीके से कायरी करने की परिनाली से कई कायरी सुचारू रूप से याश में संपन होते जाएंगे शाथी दोस्तों याश में आपकी शाधने को लेकर बात करें तो दोस्तों याश में कभी-कभी अत्यदिक कारिभार की उज़शी तनाव आपके उपर हावी हो शकता है प्रंदों दोस्तों बाहरी कत्यदियों को याश में नदाज ना करें उनसे आपको आर्थिक लाब होने की शामाना है याश में किसी को पेशे उधारी में ना दें इनसे आप परहेश करें दोस्तों ये आपके लिए बहतर होगे आपका पेशा याश में फंश रगते हैं तो दोस्तों इनसे आप याश में शावदान है इसको प्रांद दोस्तों आपके लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि आपको दिन भर्द की ताजगी वा फिर उत्सा भरा शमय महसुद होगा काम करने का जाजबा जाली रहने के वज़शे बड़ी जिम्यदारियों को ठीक से आप यश्मी निमा भी पाएंगे मित्र परिवार्शे भी किसी भी बड़ी शमस्या का हल निकालने में आप काम्याब रहेंगे और उनमें आपका महत्पुल सयोग रहेगा दोस्तों आपको बता दें कि काम से समधी तनाव कम होने की वज़शे आप यश्मी बहुत यह अच्छा महसुद करने वाले हैं इसको पराहन दोस्तों जिसमी आपके लिजुसमी में आपके दिंचरा करी जोसमी होगी दोस्तों आपको बता दें कि यश्में काम के वैक्टांत रूचिछ करेंगे एशा करना आपके अंदर दोबारा नई उर्जा का संजार करेगा तता रुजमर्णा की ठकाल से भी आपको रात देने वाले हैं आपको अपने वयवारिक देशीकों वपिर उच्छ सोच दोबरा कोई उपलब्धी भीएश में हासिल होंगी इसके प्राद दोस्तों क किसी भी पारविर्श दोस्तों की विवाय के जीवन में बिगटन शमंदी शमस्या उत्पन होने की शमानों बर रहे हैं इसी धोड़ा सा तनाव भरा महाल भी रहने वाले हैं प्रद्दों दोस्तों आपकी शलाह वापिर सुझाव से काफी हद तक शमस्या का शमाधान भी पेशे के महमले में भी किसी भी परकार का यश में किसी पर विश्वास ना करें किसी पर यश में आंक मूंद कर विश्वास करना आपके लिए बहुत ही नुक्षान कारेक होगा तो दोस्तों इन बातों पर आपको यश में गौर करना चाहिए इसको प्रान दोस्तों यश मे आपके लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि आपके दोवारा रखे हुए हर लक्ष को प्राप्त करने की आपकी जिद आपको तनाव और इस्तिरता दे रही है दोस्तों यह शमय आपको एक शमय पर एक ही काम को करना चाहिए और पूरा ध्यान कोशी पर केंदिद करना चाहिए योजना पर ठीके रहने के लिए आपको अपने अंदर शमय बढ़ाने की भी आपशकता होगी कुछ बातों में तुरंत प्रगती नजर ना आना आपके लिए तक्रिब दायक होशकता है लेकिन धूसतों ध्यान रखेें कि यह कार्या आपके लिए भश में बहुत इलापकारट शारपद होंगी इसको परांध दोस्तों यह शमय आपके लिए जो समय होगी दोस्तों आपको बदा दें कि मावचीख शूण के लिए किसी धार्मिंग अस्तुल पर आप कोई समय आवस्वाइथित करें शाति संतान की किरेश शमदी किरेश समस्या का हल भी मिलने शे आपका तरावधर होगा अगर कोई भवन निर्मान शमदी कारी रुका हुआ है तो दोस्तों उसके शमद संदर्म में कोई कारी हो शकता है उनकी वर्जना बनाने का उचित समय है इनमें आप कारी करें ये आपके लिए बहुत बहतर समय होगा इस गुपरान दोस्तों ये शमदी की संबनों को लेकर मन में आपका भरमत्वा हातासा जिसी समस्याई भी उत्पन हो सकती है इस्ति भी शमद में बन सकती है अपने विचारों में धहर वा फिर अस्तिर्ता बना कर रखें इसमें दोस्तों ये जो समय है आपके लिए यातरा शमदी कोई भी गतिर्दी अस्तिकित रखना आपके लिए उच्छित होगा इसको प्राहन दोस्तों यह शुमें आपके लिए जिसमें होगी आपको बता दें कि दोस्तों परिवार के किसी व्यक्ति के शाथ हो रहे बिवाद कम होगे और आप शेमाजस भी यह बहुत यह रहेंगे दोनों व्यक्तियों दोवरा प्रत्न किया जा सकता है कि अपने पार्वीर जियोन को या फिर अपने शमन को और भी बहतर रखें परिवार के किसी व्यक्ति की शेहत में अचानक से शकात्मक बदलाव नजराएगा विसस्ता बच्छों के बरताव में आपको शकात्मक बदलाव यह में नजराने चाहिए आपको बता दें कि यह में आपकी बहुत सी प्रिशानियां का हल आपको प्राप्त होंगी और वाप श्रेंगी खोज लेंगे दोस्तों यह में निकर्शमन्यों के शाथ उनके घर में आगमाश से किसी विश्यस मुद्दे पर गमिरता से विचार मुमर्श भी होग और कोई उचित समाधान भी यह में आपको मिलने वाले हैं इसके साथी दोस्तों यह में काम कत्यदिक बोज अपने उपर लेने शी आपका तनाव भढ़ सकता है जिसका नकारतों परवाओ आपकी कारे छमता पर दिखेगा दोस्तों के शाथ भूमने फिरने में अपना समय वैर्थ ना करके अपने जो है महत्पुन कारियों पर अधिक ध्यान दें दोस्तों यह आपके लिए बहुत ही महत्पुन शाविद होंगे इसके साथ ही दोस्तों यह में आपके के लिए जिए समय होंगे आपके वावशाय के लिए समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि बिजनस में पबलिक से समधित रिलेशन को और अधिक मजूद बनाएं आपको बता दें कि मीडिया तथा एड़र्टाइजमेंट समधी जो भी काम है उन पर ज्यादा ध्यान दें या समय कामकाज में कुछ चुनुतियां भी आपके शामने आएंगे हलांके दोस्तों आप उनका शामना करने में भी याश में शक्त चम रहेंगी इसको प्राण दोस्तों याश में अगर आपकी लव लाइप को लिकर बात करें अर्थात आपकी पारिवरिक जीवन की तो दोस्तों याश में पारिवरिक वह वास्ता शांती पूरूर्ण रहेगी प्रतों दोस्तों जीवन शाते की अस्वास्ता की वज़ाशे घर पर थोड़ा सा जो है अत्रिक्त आपको शमय भी देना होगा उनका ख्याल भी रखना होगा इसको प्रतों यहाशों में आपके लव लायव के लिए लिए आपको बता दे कि आप ओर आपके प्रतनर मिलकर पिगनी या फिर फिर अपने एकातव वक्त बिताना का वी यूजना बना चकते हैं इसको प्रांती दोस्तों ये जो समय होंगे आपके लव लाइप के लिए आपके पारेवरिक जिवन के लिए आपको बता दें कि दोस्तों घर में अनुशाशन पूर्ण वातारण भी रहेगा पती पतनी का अपसी सयोग घर की वश्ता को उचित बनाने में सक्सम रहेगा आपके लव लाइप के लिए समयोंगे आपके पारेवरिक जिवन के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि बिवाय तो समदों में मदूरता रहेगी कोई पुरानी दोस्ती प्रेम शमदों में तो बदलेगी शादि दोस्तों जो भी पहले से प्रेम शमदों में है यश दोस्तों अधिक से अधिक शमय जो है आप अराम के लिए जरूर निकालें अपने दिंचलिया को वेस्तित रखना यह में आपकी जिम्यदारी होगी तो दोस्तों जरूर इन पर ध्यान दें अधिक तरह और कम नींद के वज़श्य आपको इसमें तकलिफ हो सकती है तो यह समय इन बातों को आपको ख्याल रखना चाहिए इसको प्राण दोस्तों यह में आपके हैल्त कलिए जो समोंगे आपको बता दें कि सर्दे जुखाम वायरेल आदी जैसे कोई भी प्रिशानी हो सकती है यह मोसम से अपना बचाओ रखना यह में आपके लिए अत्ती आऊशो कि अत्यदिक काम के उज़शे पेरों तुदा कमर में दर्द के शमस्या भी रहेगी कुछ समय आराम के लिए जरूर निकालें फेजियो थेरेपी इसका इलाज भी हो सकता है तो दोस्तों अगर आपके नईदी यह कोई परबंध है तो इनका आप उपयोग कर सकते हैं इसको